ये ऊपर का जो तीनों हैं वो गले में पहने जाने वाले आभूषण है, जबकि ये जो है पहुंची जो है वो हाथ में पहने जाने वाले आभूषण। जय जोहार, नमस्कार, हेलो दोस्तों। आज हम छत्तीसगढ़ में दोस्तों व्यंजन एवं आभूषण से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। पूर्व में आए हुए प्रश्नों का विश्लेषण है ये, वीडियो को आप पूरा देखिएगा। और ये वीडियो दोस्तों जो ईमानदारी के साथ तैयारी करते हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल है, वीडियो को आप पूरा देखिएगा। देखिए पहला प्रश्न आपके सामने है, इस राज्य की महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले आभूषण खिनवा कहाँ पहनते हैं? तो देखिए ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर दोस्तों इसका जो है सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है कान। एक मिनट दोस्तों, मैं जो है पेंट जो है मैं लाया नहीं हूँ तो माफ़ करिएगा, एक मिनट मैं ये ले आता हूँ। ओके ठीक है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए कान। ठीक है, तो देखिए याद रखिएगा दोस्तों, आपको झुमका, डार, तरकी है ना, खिनवा, उसके बाद आपका याद रखिएगा करण फूल, लवंग फूल, तितरी, खूंटी, ये सब किस में पहने जाते हैं? कान। ठीक है, कान में पहने जाने वाले आभूषण है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, छत्तीसगढ़ का एक आभूषण पुत्री शरीर के निम्न में से किस भाग में पहना जाता है? तो देखिए ए बी सी है ना, डी नहीं दिया है, है ना, कट गया है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर इसका भी ए आंसर है दोस्तों, गला। याद रखिएगा छत्तीसगढ़ में महिलाएं दोस्तों, पुरुष तथा बच्चे जो है, है ना, पुत्री नामक आभूषण गले में पहनते हैं, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा। ओके देखिए, छत्तीसगढ़ में पहुंची शरीर के किस अंग में पहनी जाती है? तो इम्पोर्टेंट है, देखिए ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? पहुंची बोला है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी सही है, बाहू। ठीक है, तो पहुंची नामक जो आभूषण है वो हाथ में पहना जाता है। किसमें? हाथ में पहना जाता है। ओके चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, बाहा है ना, बाहू बाह। ओके देखिए निम्न में आभूषण नहीं है, तो देखिएगा निम्न में से आभूषण कौन सा नहीं है? ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर दोस्तों डी सही आंसर है, है ना। सैकना जो है ये आभूषण नहीं है, ये एक प्रकार के दोस्तों क्या है, बर्तन है, याद रखिएगा। और जितने भी ये सभी दिए हैं ऊपर का तीनों, ये क्या है आपका आभूषण है और ये एक प्रकार का बर्तन है। ओके चलिए अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए कौन सा आभूषण अन्य से भिन्न है? तो यहाँ पर देखिए ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है दोस्तों? देखिएगा ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों, पहुंची है ना। तो पहुंची जो है देखिए यहाँ पर याद रखिएगा ये सूता है, है ना, सूता हो गया, सुनता है ना, और पुत्री और ये हंसली। ठीक है, और याद रखिएगा दोस्तों ये ऊपर का जो तीनों हैं वो गले में पहने जाने वाले आभूषण है, जबकि ये जो है पहुंची जो है वो हाथ में पहने जाने वाले आभूषण है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, ये है देखिए गाय के गले में बांधी जाने वाली मोर पंख या पलाश की माला कहलाती है, तो क्या कहलाती है? देखिएगा ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है दोस्तों? सी सही है, सुहई, याद रखिएगा। तो छत्तीसगढ़ में गाय के गले में बांधे जाने के लिए दोस्तों है ना, जो बांधते हैं उसको सुहई बोलते हैं, याद रखिएगा। और ये जो है पलाश या पंख, मोर पंख, ठीक है, इनसे बनी होती है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए बाजूबंद के लिए छत्तीसगढ़ी शब्द है, तो बाजूबंद के लिए छत्तीसगढ़ी शब्द कौन सा है? देखिए ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है दोस्तों? देखिएगा ऑप्शन नंबर है ना सी सही है, नांगमोरी, याद रखिएगा। तो नांगमोरी दोस्तों बाजूबंद या बाजू में पहने जाने वाले आभूषण है, एक प्रकार है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए बहुंटा का मतलब है, तो बहुंटा का मतलब क्या चीज़ है? देखिए ए बी सी या डी। तो बहुंटा का मतलब है दोस्तों याद रखिएगा ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, सी सही है, है ना। बाह में पहनने वाले आभूषण को क्या बोलते हैं दोस्तों? बहुटा बोलते हैं। और बहुटा मतलब एक प्रकार का खोखला बाजूबंद होता है जो कि बाह में पहना जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए नांगमोरी, नांगमोरी किस अंग का आभूषण है? तो देखिए ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है दोस्तों? ऑप्शन नंबर वही ई सही है, भुजा, है ना। तो नांगमोरी भुजा में पहने जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, ये है देखिए निम्न में से कौन सा आभूषण गला में पहने जाते हैं? तो कौन से जो है गला में पहने जाते हैं? देखिएगा ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर देखिएगा कौन सा, सी सही है दोस्तों, सूतिया, ठीक है। तो ये जो है सूतिया गला में पहने जाते हैं, है ना। तो देखिए सुनता हो गया, सूतिया हो गया, है ना, और पुत्री, संकरी, हंसली, हमेल, ये सभी किस में पहने जाते हैं आपका, है ना, गले में पहने जाते हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न आपके सामने है, बनवरिया कहाँ पहना जाता है? तो कहाँ पहना जाता है दोस्तों? देखिए ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है दोस्तों? बनवरिया ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों, कलाई में पहने जाते हैं। देखिए बनवरिया दोस्तों छत्तीसगढ़ में महिलाओं द्वारा कलाई में, है ना, पहने जाने वाला प्रमुख आभूषण है और ये आकार में दोस्तों खोखली होती है, ठीक है, तो याद रखना है आपको। चलिए अगला प्रश्न देखिए, छत्तीसगढ़ में आभूषण पहुंची शरीर के किस अंग में पहने जाते हैं? तो वही है दोस्तों फिर से, ठीक है, तो किस अंग में पहने जाते हैं? ऑप्शन नंबर बी सही है दोस्तों, हाथ। चलिए देखिए खिनवा शरीर के किस अंग का आभूषण है? तो किस अंग का आभूषण है यहाँ पर देखिएगा ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? बी सही है दोस्तों, कान। तो कान का जो है आभूषण है खिनवा। उसी तरह आपको याद रखना है झुमका डार, है ना, तरकी खिनवा, करण फूल, लवंग फूल, तितरी खूंटी, ये भी सभी किसमें पहने जाते हैं? कान में, याद रखिएगा, है ना। देखिएगा, देखिए ये है, है ना, सूता खाली स्थान का आभूषण है, तो सूता जो है गले का आभूषण है दोस्तों, याद रखिएगा, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, ये अगला है, देखिए छत्तीसगढ़ी, है ना, छत्तीसगढ़ी व्यंजन फरा किससे तैयार होता है? तो किससे तैयार होता है दोस्तों फरा? ए बी सी या डी। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ई, ई सही है दोस्तों, चावल के आटे से तैयार किए जाते हैं फरा, याद रखिएगा। और फरा दोस्तों ये आपका है ना मीठा होता है और नमकीन होता है, दोनों प्रकार के होते हैं। और ये फरा जो है वो भाप में पकाया जाता है, किसमें? भाप में पकाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, देखिए ये वाला प्रश्न है ना, तो ये प्रश्न जो है मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ, आप जो है इसका कमेंट्स में जवाब दीजिएगा, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, देखिए ये है छत्तीसगढ़ी व्यंजन पपची का स्वाद होता है, तो पपची का स्वाद कैसा होता है? देखिए ए बी सी या डी। ऑप्शन नंबर सी सही है दोस्तों, मीठा। तो छत्तीसगढ़ में गेहूं व चावल के आटे से तथा दोस्तों ये गुड़ है ना, उसमें गुड़ मिलाया जाता है, इनसे पपची बनाया जाता है और ये मीठा और कुरकुरा होता है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, देखिए छत्तीसगढ़ का व्यंजन नहीं है, तो छत्तीसगढ़ का व्यंजन कौन सा नहीं है? ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों, है ना। तो पूरन पूरी ये छत्तीसगढ़ का व्यंजन नहीं है, बाकी सभी ऊपर का तीनों है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, देखिए छत्तीसगढ़ का निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन खीर की तरह पकाया जाता है? तो खीर की तरह कौन सा पकाया जाता है? ऑप्शन नंबर कौन सा सही है दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए सही है, तस्मई। तस्मई दोस्तों चावल से बना खीर की तरह मीठा होता है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, फरा मुठिया निम्न में से किससे बनता है? तो फरा मुठिया किससे बनता है? ए, बी, सी या डी? ऑप्शन नंबर सी सही है दोस्तों, चावल के आटे से बना जाता है, याद रखिएगा। और चावल के आटे से तो बनता है, लेकिन ये मीठा और नमकीन दोनों होता है, है ना, और भाप में वही है पकाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, पपची के बारे में है ना सही है, तो पपची के बारे में क्या सही है दोस्तों? ऑप्शन नंबर देखिएगा, पढ़िएगा, है ना, तो ए, बी, सी या डी, ध्यान से पढ़िए और इसका जवाब दीजिए दोस्तों। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? बी सही है दोस्तों, अ और ब सही है। अ मतलब यह मीठा व्यंजन होता है और ब यह गेहूं चावल के आटे से गुड़ से बनता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, देखिए छत्तीसगढ़ी व्यंजन है ना, तो निम्नलिखित में से छत्तीसगढ़ी व्यंजन चावल से बनाए जाते हैं, तो कौन कौन से जो है वो चावल से बनाए जाते हैं देखिएगा, ए, बी, सी या डी, है ना, अ, ब, श, द दिया है ऑप्शन, कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर दोस्तों डी सही है, ब एवं द। ब मतलब दोस्तों चौसेला, चौसेला दोस्तों चावल है ना, चावल से बनाए जाते हैं, और द है ना अरसा, ऐसा बोलते हैं, अरसा भी बोलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ब और द, चौसेला और ऐसा, ठीक है, याद रखिएगा, ये दोनों किससे बनाए जाते हैं, है ना, चावल के आटे से, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिएगा, ये है देखिए कौन सा छत्तीसगढ़ी मिष्ठान राजीव लोचन मंदिर में प्रसाद के रूप में वितरित किया जाता है? तो देखिए ये वाला प्रश्न है, काफ़ी सरल क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर ए सही है, पीड़िया। ओके, चलिए देखिए अगला प्रश्न है, किस त्यौहार में पसहर चावल का उपयोग अनिवार्य होता है? तो किस त्यौहार में? Option number A, B, C या डी। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? डी सही है दोस्तों, खमरछठ। चलिए अगला देखिएगा, तस्मई क्या है? तो तस्मई क्या है दोस्तों, एक प्रकार की खीर है। तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, है ना, वीडियो को देखने के लिए। खीर है ये तस्मई खीर। तो बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद।